नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pathshala Railway Exams में। जैसा कि आपको पता है कि रेलवे की सारी भर्ती फिनिश हो चुकी है, बहुत जल्दी ग्रुप डी वालों की ज्वाइनिंग आ जाएगी, एनटीपीसी वालों की ज्वाइनिंग आ रही है। तो सवाल उठता है कि अब कौन सी वैकेंसी आने वाली है, तो एक ही नाम सामने आता है, वो नाम है ALP टेक्नीशियन। उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि ये वैकेंसी पिछले पाँच सालों से नहीं आई। तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि ALP टेक्नीशियन के लिए आपके syllabus क्या होता है, exam pattern क्या होते हैं, एज क्राइटेरिया क्या होता है, उसके अलावा आपको सैलरी क्या मिलती है। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो मैंने फोटो लिए इस लड़के की, मेरा स्टूडेंट था पुराना, बच्चे ने फिर फोटो मुझे शेयर की थी, तो मैंने कहा चलो ठीक है तुम्हारी फोटो लाते हैं। हर्ष गौतम नाम है बच्चे का, और भी ये सब स्टूडेंट है। तो चलो फिर मैं बात आगे बढ़ाता हूँ। तो बच्चों सबसे पहले बात आती है कि जब आप ALP टेक्नीशियन का फॉर्म निकलेगा तो सबसे पहले तो आप ये सोचिए कि आप उसके लिए एलिजिबल हो कि नहीं हो। उसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि भाई आपकी क्वालिफिकेशन क्या है बच्चों, ठीक है। तो अगर आपकी क्वालिफिकेशन जो है सबसे पहले तो आईटीआई होनी चाहिए। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन आईटीआई है तो वेरी गुड। आप आईटीआई अगर क्वालिफिकेशन रखते हो किसी भी ट्रेड से तो आप ALP और टेक्नीशियन दोनों के लिए एलिजिबल हो, मतलब ALP के लिए भी टेक्नीशियन के लिए भी। लेकिन अगर आपकी क्वालिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा है, और डिप्लोमा भी कौन सी ब्रांच से है वो मैं भी थोड़ी देर में बताता हूं, है ना, सिर्फ डिप्लोमा है बच्चों, तो आप लोग एलिजिबल हो केवल और केवल ALP के लिए, केवल और केवल ALP के लिए। या फिर आपकी क्वालिफिकेशन जो है बीटेक है, बीटेक कह दीजिए, या फिर आप अगर बीई भी किए हुए तब भी आप लोग किसके लिए एलिजिबल हो बच्चों, आप लोग एलिजिबल हो ALP के लिए। अब बीटेक में या डिप्लोमा में कौन सी ट्रेड है वो मैं अभी थोड़ी देर बताता हूं। इसके अलावा आप, इनके अलावा आपका टेन प्लस टू यानी इंटर है, लेकिन किससे, सर पीसीएम से। तो बच्चों इसके लिए भी आप टेक्नीशियन वाली पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। बच्चों ये वाली जो टेक्नीशियन वाली पोस्ट होती है ये आईटीआई के टेक्नीशियन वाली पोस्ट से अलग होती है, ठीक है। ये टेलीकॉम कम्युनिकेशन की पोस्ट होती है। ये जो टेन प्लस टू पीसीएम वाली पोस्ट होती है बच्चों, इसमें बीटेक वाले भी एलिजिबल होते हैं, बहुत ध्यान से सुनना, और इसमें डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल होते हैं। हालांकि इनकी वैकेंसी थोड़ी सी कम आती है, वो अलग बात है, उनकी मेरिट हाई जाती है, लेकिन आप बात को समझो, मतलब आईटीआई टेक्नीशियन की पोस्ट एक अलग टेक्नीशियन होता है, और जबकि टेन प्लस टू का जो टेक्नीशियन होता है टेलीकॉम कम्युनिकेशन, वो आपका बीटेक में भी एलिजिबल है, वो तुम्हारा डिप्लोमा में भी है। तो बच्चों सबसे पहले तो आपके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। उसके बाद की बात करते हैं, बात हम लोग करते हैं एज की, कि सर आपकी एज क्या है। तो जब 2018 में बच्चों ये नोटिफिकेशन आई थी तो जनरल वालों के लिए जो एज रखी गई थी ना, मैक्सिमम एज की मैं बात करता हूं, तो बच्चों मैक्सिमम एज की बात करते हैं तो मैक्सिमम एज रखी गई थी सिर्फ और सिर्फ तीस वर्ष, है ना। लेकिन अगर मैं बात ओबीसी की करता हूं तो ओबीसी में तीन साल का रिलैक्सेशन देने के बाद ये हमारी हो रही थी ईयर तैंतीस साल। और बाकी बची बात अगर एससी और एसटी की करते हैं तो पांच साल का रिलैक्सेशन देने के बाद ये हो रही थी हमारी कितने सर, ये हो रही थी थर्टी फाइव ईयर की। लेकिन कोविड की वजह से हो सकता है कि इस बार एज रिलैक्सेशन और ज़्यादा मिले, क्योंकि ज़्यादातर वैकेंसियों में दो साल का एडिशनल एज रिलैक्सेशन मिला है ड्यू टू कोविड। तो हो सकता है कि जनरल की ये जो एज है तीस से बढ़ाकर प्लस दो और कर दिया जाए, ये भी प्लस दो और कर दिया जाए, ये भी प्लस दो और कर दिया जाए। ये हम जैसी नोटिफिकेशन आ जाएगी हम लोग को क्लियर हो जाएगा। रही बात एज की, अब एज आप देख लीजिएगा कि आप किस एज में आते हैं, मतलब अकॉर्डिंग टू कैटेगरी। बात हम लोग करते हैं कि इसका सर एग्जाम पैटर्न क्या है, कैसे हम लोग सिलेक्शन पाएंगे इसमें। तो बच्चों जब आप इसमें फॉर्म भरते हो तो फॉर्म भरने के बाद सबसे पहला जो पेपर होगा आपका बच्चों वो होगा सीबीटी वन का। कौन सा होगा? सीबीटी वन। अगर बात सीबीटी वन की करते हैं तो इसमें कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं उनका डिस्कशन मैं करता हूं अभी। फिलहाल जो सीबीटी वन होगा वो होगा आपके पचहत्तर क्वेश्चन का। कितने क्वेश्चन का? पचहत्तर क्वेश्चन का, ठीक है। सीबीटी वन जब आपका क्वालिफाई हो, मतलब सीबीटी वन का एग्जाम दोगे तो बच्चों सीबीटी वन का एग्जाम सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, मतलब आपको ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना है, ऐसा नहीं है कि आपको इसमें बहुत ज़्यादा स्कोर गेन करना है। कैसे सर क्वालिफाइंग करना है मैं बताता हूँ आपको। जनरल के लिए इसमें 40 परसेंट नंबर लेके आने, पचहत्तर का 40 परसेंट निकाल लेना है ना, लगभग 28 के आसपास आता है, ओके। तो पचहत्तर का अगर सात सौ अट्ठाईस नहीं बत्तीस नंबर आएगा। तो उसके बाद अगर बात ओबीसी की करते हैं या फिर एससी की करते हैं तो ये हमारा कह सकते हो कितना परसेंट है, तीस परसेंट है। इसके बाद बात एसटी की करते हैं तो एसटी को क्वालिफाई करने के लिए जो नंबर चाहिए इसमें वो 25 परसेंट चाहिए। तो पचहत्तर का 40 परसेंट, पचहत्तर का 30 और पचहत्तर का 25। तो बच्चों इतना परसेंट नंबर कम से कम आना चाहिए, तब आप सीबीटी वन को क्वालिफाई कर जाओगे। मतलब ये सीबीटी वन का पेपर ज्यादातर लोग क्वालिफाई कर जाते हैं, इससे आपका मेरिट डिसाइड नहीं होगी, मैं पहले बता दूं। फिर इसके बाद क्या होगा, अगला जो पेपर होगा बच्चों वो सीबीटी टू का होगा। एक्चुअली में सीबीटी टू के भी सीबीटी टू के भी दो पार्ट होंगे, याद रखिएगा सीबीटी टू के भी दो पार्ट होंगे, उसमें से एक होगा पार्ट ए और बच्चों दूसरा होगा पार्ट बी। अब बात पार्ट ए की करते हैं बच्चों, पार्ट ए जो है ना यही आपकी मेरिट डिसाइड करेगा। कैसे मेरिट डिसाइड करेगा, इसमें आपके सौ क्वेश्चन होंगे और देखा जाए तो इसको सॉल्व करने के लिए आपके पास जो मिनट होंगे वो नब्बे मिनट होंगे। अच्छा सीबीटी वन के लिए पचहत्तर क्वेश्चन के लिए आपको दिए जाएंगे सिक्सटी मिनट, साठ मिनट पचहत्तर क्वेश्चन, या नब्बे मिनट सौ क्वेश्चन। इसमें आप जितने ज्यादा से ज्यादा नंबर ला सकते हो उतने नंबर लेके आइए।
इसका पार्ट बी भी होगा, लेकिन पार्ट बी जो होगा वो ट्रेड वाला पेपर होगा बच्चों, और इसमें जो है 75 क्वेश्चन आएंगे, सिर्फ और सिर्फ 75 क्वेश्चन, और इसके लिए आपको जो मिलेंगे वो 60 मिनट मिलेंगे। बच्चों पार्ट बी, इसमें ट्रेड आएगी, आपने जो भी ट्रेड भरी हो, फिटर भरी हो, इलेक्ट्रॉनिक्स भरी हो, है ना, इलेक्ट्रिशियन भरी हो, या फिर मशीनिस्ट, डीजल मैकेनिक, जो भी आपने ट्रेड भरी हो वो ट्रेड का पेपर होगा। लेकिन बच्चों मैं बता दूं ये ट्रेड का पेपर आसान नहीं होता, टफ होता है, क्योंकि ट्रेड ऑलमोस्ट काफी बड़ा होता है। तो 60 मिनट में आपको 75 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, और इसमें पास करने के लिए यानी इसको केवल और केवल क्लियर करना पड़ता है, 75% इसका कह सकते हो पासिंग है। आपको 75 में से 35%, 75 में से 35% क्वेश्चन सही करने होंगे, यानी 35% नंबर लेके आना पड़ेगा टोटल नंबर। तो अगर 35% नंबर लेके आ जाते हो तो वो 35% लगभग 27-28 के आसपास बना था, मुझे अच्छे से याद है पिछला वाला, तो उतने नंबर लेके आते हो तो पार्ट बी आपका क्वालिफाई हो गया। लेकिन ये आपका मेरिट नहीं डिसाइड करेगा, मैं पहले बता दूं। मेरिट कौन डिसाइड करेगा सर? मेरिट डिसाइड करेगा ये 100 क्वेश्चन, याद रखिएगा। अब दूसरी बात सुनिए, जिन लोगों को ALP में जाना है, अब यहां से क्या होगा, रेलवे आपसे पूछेगा कि भाई तुम ALP के रास्ते में जाना चाहते हो टेक्नीशियन के रास्ते में, तो तुमने ALP अगर चुन लिया तो ALP चुन लेने पर आपको जो तीसरा है ना वो आपको साइको और देना पड़ेगा। और बच्चा जो साइको होता है उसमें 5 तरह के बैटरी टेस्ट होते हैं, वो अभी जब आप साइको देंगे तो क्लियर हो जाएगा, मैंने दिया है तो मुझे पता है। तो 5 तरह के बैटरी टेस्ट होते हैं, उनका अलग ही फंडा होता है, कैसे वो स्टोर करते हैं वो एक्चुअली में अभी तक किसी को कुछ पता नहीं उसके बारे में। लेकिन इसमें 5 तरह के बैटरी टेस्ट होते हैं बच्चों। पार्ट ए के 70% नंबर जोड़े जाएंगे। पार्ट ए के कितने परसेंट नंबर? 70%। मान लीजिए पार्ट ए में आपने, ए, 60 नंबर लेके आए, 100 में से 60 नंबर लाए, तो पार्ट ए के 60 नंबर का भी 70% यानी 42 नंबर, और उसके अलावा साइको में जो नंबर आएंगे उसके 30%, समझो। तो पार्ट ए के सिर्फ पार्ट ए के 70% नंबर और साइको के 30% नंबर, ये दोनों मिलके क्या डिसाइड करेंगे बच्चा? ये दोनों मिलके डिसाइड करेंगे आपकी मेरिट। लेकिन जिनको सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन का बनना है, यानी टेक्नीशियन ALP में नहीं जाना, तो उनको साइको देने की जरूरत नहीं है। उनके लिए पूरा का पूरा कह सकते हो पार्ट ए के जो नंबर होंगे सर उसी से मेरिट डिसाइड हो जाएगी। तो ये डिपेंड करता है ना कि आपको टेक्नीशियन में जाना है कि आपको ALP में जाना है, ठीक है। तो याद रखिएगा सिर्फ ALP वालों को ही साइको देना है, टेक्नीशियन वालों को साइको नहीं देना। अच्छा, ये तो बात हो रही हमारे कह सकते हो EXAM PATTERN की कैसे आना है। दूसरी बात करते हैं, और मैं बता दूं इसमें माइनस मार्किंग है हर जगह, ठीक है। साइको को माइनस मार्किंग छोड़ दीजिए, साइको का अलग सिस्टम होता है। बाकी और जितने भी ऑब्जेक्टिव पेपर देने हैं आपको उसमें 1/3 यानी 1/3 की माइनस मार्किंग है, याद रखिएगा।
फिर इसके बाद हम लोग करते हैं बात कि ALP टेक्नीशियन का सिलेबस क्या है सर, सीबीटी वन में क्या पूछा जाएगा, सीबीटी टू में क्या पूछा जाएगा, पार्ट बी में क्या पूछा जाएगा। बच्चा जब भी कभी बात सीबीटी वन की करते हैं तो ALP का जो सीबीटी वन होगा बच्चों उसमें पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे। कितने क्वेश्चन? पचहत्तर क्वेश्चन। बीस क्वेश्चन तुम्हारे मैथ के होंगे, पच्चीस क्वेश्चन तुम्हारे रीजनिंग के होंगे, जीके जीएस बहुत कम आती है और बीस क्वेश्चन तुम्हारे साइंस के होंगे। ओके, थोड़ा आप इसको जोड़ के देखिए तो जोड़ के देखने के बाद पूरे के पूरे पचहत्तर है। मैंने पहले भी बताया ये केवल और केवल जो है पास करना है, पासिंग कितने परसेंट में होनी, क्वालिफाइंग कितने परसेंट में होनी, वो मैंने बता दिया। ठीक है, इसमें भी वन थर्ड की माइनस मार्किंग होगी और पचहत्तर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको कितने मिनट दिए जाएंगे बच्चों, साठ मिनट दिए जाएंगे। ठीक है, मैं आपको बता दूं, सलाह अगर मुझसे लीजिए तो मैं तो ये कहूंगा कि जीके जीएस थोड़ा सा लेट पढ़ाई कीजिएगा, इसको आप छोड़ भी दीजिए, काम चल जाएगा। क्योंकि जीके जीएस पूरा भी पढ़ लोगे तब भी आपके पांच नंबर छह नंबर आएंगे, नहीं भी पढ़ोगे फिर भी दो तीन नंबर आ जाएंगे। तो आप मैथ रीजनिंग और साइंस में अगर फोकस करते हो तो ये पहला वाला बहुत आराम से क्लियर हो जाएगा। बात करते हैं सीबीटी टू के पार्ट ए की। बच्चों पार्ट ए में अगर बात जीके जीएसटी करते हैं तो ये दस क्वेश्चन आएंगे। बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है क्योंकि ये चालीस क्वेश्चन आएंगे। बाकी मैथ के भी पूरे पच्चीस क्वेश्चन आएंगे बच्चों और रीजनिंग के भी पच्चीस क्वेश्चन। आप टोटल देखिए तो टोटल जाके हो जाएगा ये सौ क्वेश्चन, नब्बे मिनट दिए जाएंगे। इसी में सबसे ज्यादा स्कोर करना बच्चों, क्योंकि इसका सत्तर परसेंट मेरिट डिसाइड करेगा फॉर ALP और इसका हंड्रेड परसेंट मेरिट डिसाइड करेगा फॉर टेक्नीशियन। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर बेसिक साइंस इंजीनियरिंग में से चालीस में से आप पैंतीस प्लस नंबर ले आते हो तो बाकी बच्चे साठ में से, बाकी बच्चे साठ में से आप, बाकी बच्चे साठ में से बहुत आराम से आप चालीस के आसपास नंबर ले आओ या पैंतालीस के आसपास नंबर ले आओ, आप मेरिट में आ जाओगे। बाकी बात रही ट्रेड की, क्योंकि जब पिछली बार का पेपर देखे तो ट्रेड में ही ज़्यादातर बच्चे फेल हुए थे। तो ट्रेड मैंने बताया कि कोई भी आप ट्रेड चुनते हो लगभग उसका सिलेबस जो है बड़ा लंबा चौड़ा होता है, सौ डेढ़ सौ घंटे का सिलेबस पढ़ना होता है। और मैंने बताया कि ये केवल और केवल पासिंग है, केवल क्वालिफाइंग है। और कितना परसेंट क्वालिफाइंग है? पैंतीस परसेंट फॉर एनी कैटेगरी, इसमें कोई जनरल ओबीसी नहीं है। सीबीटी वन में जनरल ओबीसी और कह सकते हो कि एस सी एस टी है, लेकिन इसमें जनरल ओबीसी एस सी एस टी नहीं है, आपको कम से कम पैंतीस परसेंट लाना ही लाना है। ठीक है, अब दूसरी बात सुनिए सर, ट्रेड के बारे में आप बताइए कि अगर मेरे पास डिप्लोमा है, अगर मेरे पास बीटेक है, तो आपको कौन सी ट्रेड है लेनी चाहिए या कौन सी ऐसी ट्रेड है जिसको आप भर सकते हैं अलग अलग ब्रांच से रिलेटेड। तो वो मैंने आपको ये पिछले साल का नोटिफिकेशन को ही लेके रखा, जैसे कि जो बच्चे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से या फिर इलेक्ट्रिकल की कंबाइंड और जो ब्रांच होती है उनसे, तो वो ये सारी ट्रेडें ले सकते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंट, मैकेनिक, वायरमैन, है ना, आर ए सी हो गया। बच्चों आप ये वाली ट्रेड ले सकते हैं।
इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेट करने वाली जितनी भी ब्रांच लिए हैं बच्चे, वो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और मैकेनिक रेडियो एंड टीवी ये ट्रेड ले सकते हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो भी ट्रेड है, जैसे कि प्रोडक्शन भी होती है और भी बहुत सारी होती है, तो वो इतनी सारी ट्रेडों को फिल कर सकते हैं। ये सारे के सारे नाम लिखे हुए हैं, मोटर व्हीकल फिटर है, mechanic diesel, refrigeration and air conditioning. जो लोग ऑटोमोबाइल की ट्रेड से हैं या फिर ब्रांच से है, देखो होता क्या है कि जब आप बीटेक या डिप्लोमा करते हो तो ब्रांच बोलते हैं उस चीज को, है ना। तो अगर आप इस ब्रांच से हो तो आप ये सारी ट्रेडों को भर सकते हो। बच्चों जो लोग इंटर से, अभी इंटर वाले भी तो बचे हैं, और आईटीआई वालों के पास तो पहले से ही ट्रेड हो रही तो उन्हें बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो लोग इंटर पीसीएम से हैं यानी फिजिक्स और मैथ से, वो इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स और वायरमैन ये ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक सलाह दूं कि जो फिजिक्स से हैं वो ये वाली ट्रेड ले सकते हैं। बच्चों ये वाली ट्रेड टेन प्लस टू वालों को पढ़ना थोड़ा सा टफ होता है, तो ये ले सकते हैं। लेकिन इसके अलावा भी आप एक टॉपिक और चुन सकते हैं, और वो टॉपिक होता है बच्चा फिजिक्स और मैथ। अगर आपने फिजिक्स और मैथ चुना तो जो पार्ट बी में 75 क्वेश्चन आने थे वो 75 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स और मैथ के आएंगे। उसमें से 27-28 नंबर लाना यानी 35% नंबर लाना बड़ा आसान है। बाकी अगर आपने इलेक्ट्रीशियन और ये ट्रेड चुन ली इंटर वाले बच्चे, तो फिर हो सकता है कि आपको 35% नंबर लाना बड़ा मुश्किल पड़ जाए, बात समझे ना। तो आप सब लोग फिजिक्स और मैथ को चुनिए, वो ज्यादा बेटर है। तो कौन सी ब्रांच वाले, अब देखो बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर मैंने सिविल से डिप्लोमा किया, मैंने सिविल से बीटेक किया। तो बच्चे सिविल वाले अगर इसका फॉर्म भरना चाहते हैं तो वो टेन प्लस टू से भरिए, वो ए एल पी पे नहीं जा सकते, पहली बात तो, ठीक है। तो आप सीधा सीधा समझ लीजिए कि जो भी अलग अलग ब्रांच से जो इसमें एलिजिबल नहीं है, जैसे कि सिविल हो गया, तो आप टेन प्लस टू से ए एल पी का फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन वो ए एल पी का एक्चुअली में नहीं होगा, वो होगा टेक्नीशियन का, ठीक है। बच्चों ये सारा कुछ मैंने पैटर्न आपको बता दिया। एक और पॉइंट बचता है हमारी सैलरी कि सर जब ये सब हो जाएगा उसके बाद सैलरी का क्या, आखिरकार सारी बात पैसे में आके अटक जाती है। तो अगर मैं बात करता हूं कि टेक्नीशियन की स्टार्टिंग सैलरी कितनी होगी और एएलपी की स्टार्टिंग सैलरी क्या होगी, तो बच्चों जब भी कभी आप बात टेक्नीशियन की करते हैं तो टेक्नीशियन की जो स्टार्टिंग सैलरी होगी वो लगभग अट्ठाईस हजार के आसपास होगी, अट्ठाईस हजार प्लस। लेकिन एएलपी की जो स्टार्टिंग सैलरी होगी वो पचास हजार प्लस होगी। हालांकि इसमें बहुत सारे अलाउंसेस और जुड़ेंगे, वो एक अलग बात है, लेकिन स्टार्टिंग सैलरी आपको इतनी मिलेगी, है ना। पूरी प्रक्रिया होने में एक और बच्चों के मन में बड़ा सवाल रहता है कि सीबीटी वन के बाद कितने महीने का समय मिलेगा सीबीटी टू के लिए। तो आप सिर्फ और सिर्फ तीन मंथ का समय लेके चलेंगे, सिर्फ और सिर्फ तीन मंथ, इससे ज्यादा नहीं। पिछली बार इतना ही समय दिया गया था, ठीक है। अब सवाल ये कि आपको ये सब चीजें तैयार करनी है, जैसे कि मैंने बताया कि साइंस आप देखिए सीबीटी वन का बीस क्वेश्चन का आता है, मैथ रीजनिंग सब कर लेते। उसके अलावा बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग बच्चों ये चालीस नंबर का आना है सीबीटी टू में, तो इनका कंप्लीट कॉम्बो हमारे एप्लीकेशन पे चलता है। अलग अलग आप लोगे तो आपको महंगा पड़ेगा, लेकिन अगर एक साथ आप लेते हो तो आपको सिक्स नाइन नाइन में इनका कंप्लीट कॉम्बो होगा। बैच को लेने के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं डायरेक्ट, या फिर आप लोग माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करके डायरेक्ट भी ले सकते हैं। याद रखिएगा ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे बहुत आराम से मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप कंप्लीट पैकेज चाहते हैं, मान लीजिए आपको कंप्लीट तैयारी करनी है, यानी सीबीटी वन और सीबीटी टू की पूरी एक साथ तैयारी करनी है, है ना, लेकिन इसमें साइको इन्वॉल्व नहीं है अभी, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे साइको की ओर नहीं जाना चाहते, तो हम लोग उनसे पहले से चार्ज नहीं करते सकते उस चीज़ का। लेकिन सीबीटी वन और सीबीटी टू ज़्यादातर लोगों को देना होता है, इसलिए ये बैच बच्चों सीबीटी वन और सीबीटी टू के साथ है, पूरा कंप्लीट फाउंडेशन बैच है, जिसमें आपको theory, concept, previous year question, इसके अलावा मॉक टेस्ट पेपर भी मिलेंगे। लेकिन बच्चों का एक बड़ा सवाल होता है, क्या ट्रेड भी मिलेगा, क्या बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग भी मिलेगा? यस, ट्रेड भी इसमें मिलेगा और बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग भी मिलेगा। बच्चों अभी होली का ऑफर चल रहा है, ये पूरा का पूरा तीन हजार का कोर्स सिर्फ और सिर्फ आपको आठ सौ चौसठ रुपए में दिया जा रहा है, सेवेंटी वन परसेंट डिस्काउंट के साथ। इस बैच को भी ज्वाइन करने के लिए सेम आपको काम करना है। क्या काम करना है सर आपको? उसी तरीके से माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर पे जाइए, वहां पर आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन जब ये डिस्काउंट, ये पेमेंट करने जाएंगे आप, तो वहां पर एक कूपन कोड अप्लाई कर दीजिएगा। वो कूपन कोड है Y O G I one zero Yogi ten. जब आप ये कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। फिर भी किसी तरह का कोई डाउट होता है तो ये जो कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ लिखे थे, आप इस पर कॉल करके जो है अपने डाउट को दूर कर सकते हैं। ओके, तो आई थिंक मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी होगी और कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको छूटा हुआ होगा। फिर भी अगर कोई भी मन में आपकी क्वेरी है और लगता है कि मैंने मेरी द्वारा दी गई जानकारी में आपको वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिला, उस क्वेश्चन का जवाब नहीं मिला, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है, बाकी कोर्स की लिंक, कोर्स का पूरा कंटेंट वो भी हो सकता है कि मैं डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में डलवा दूं, ताकि आप वहां से कोर्स को भी ले सकें। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए, नई नई जानकारियों के लिए हमारा Pathshala Railway Exams चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।